गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, हमारा ये लेसन चल रहा है दसवां पाठ, क्यों जी मोल और कैसे कैस लिया। आज हम इसकी कुछ और एक्सरसाइज देखेंगे। ये एक्सरसाइज आपकी पेज 89 पर है बेटा। पेज 89 खोलेंगे और ये एक्सरसाइज देखेंगे। ये मैं पढ़ के बता रही हूँ। गुरुजी ने कैसे कैसलिया को समझाया कि आटा कैसे साना जाता है। अब तुम घर पर किसी को रोटी बेलते देखो और लिखो कि रोटी कैसे बेली जाती है। बच्चों, मैंने कल भी आपको बताया था कि रोटी कैसे बेली जाती है। पहले आटे की छोटी छोटी लोइयाँ बनाई जाती हैं, फिर उन पर सूखा आटा, उनको गोल गोल करके, उनको पेड़ियाँ भी कहते हैं और लोइयाँ भी कहते हैं। तो वो पेड़ियाँ बनाने के बाद उनको गोल गोल करके चकले पे, चकले बेलन की सहायता से घुमा घुमा कर, बेल बेल कर उनको गोल शेप दी जाती है। इस तरह रोटी बनाई जाती है, बेली जाती है, बनाई जाती नहीं, सॉरी, बेली जाती है। अब बच्चों, अगला इसी में क्वेश्चन है, रोटी बनाने के लिए कितना कुछ काम करना पड़ता है, जैसे सानना, बेलना। पता करो और लिखो कि इन्हें बनाने के लिए क्या करना पड़ता है। तो नीचे कुछ चीज़ों के नाम लिखे हुए हैं, तो मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ कि ये कैसे बनती हैं, इनको बनाने के लिए क्या क्या करना पड़ता है। पहला है चाय बनाने के लिए। तो चाय बनाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले चाय का बनाने का एक बर्तन लेंगे, डंडी वाला बर्तन हो तो ज़्यादा अच्छा है। उसमें थोड़ा पानी डालेंगे, पानी डाल के उसको पकने के लिए छोड़ देंगे। जब वो पक जाएगा फिर उसमें चीनी पत्ती डालेंगे। चीनी पत्ती डाल के जब वो पक जाएगा, अदरक चाहें तो अदरक डाल सकते हैं कूट के, थोड़ा सा धो के कूट के। और उसके बाद उसमें दूध ऐड करेंगे। दूध स्वाद के अनुसार, कोई कम दूध वाली पीता है, कोई ज़्यादा दूध वाली। और जब वो अच्छे से पक जाएगी तो उसको छान लेंगे। इस तरह हमारी चाय तैयार होगी। नंबर दो पर है सब्ज़ी बनाने के लिए क्या करेंगे। तो सब्ज़ी बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सब्ज़ी को पहले अच्छी तरह धोएंगे, छीलेंगे, काटेंगे। उसके बाद प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन काटेंगे, उसका छौंक बनाएंगे, हींग जीरा डालेंगे, प्याज लहसुन डालेंगे, अदरक डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे। सब्ज़ी को छौंक लेंगे। छौंकने के बाद उसको कुकर में भी पका सकते हैं सीटी लगा के, थोड़ा सा पानी डाल के, और नहीं तो खुली भी पका सकते हैं, जैसे मर्जी हो वैसे पकाएंगे ढक कर के गलने तक। गलने के बाद आपकी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। उसमें अपने हिसाब से मसाले डालेंगे, छोंकते ही छोंकते ही उसमें अपने हिसाब से मसाले डालेंगे, नमक मिर्च जैसा भी टेस्ट करते हों। दाल बनाने के लिए बच्चों क्या करेंगे, पहले दाल को धो के पानी और नमक और हल्दी डाल के उसको उबाल लेंगे अच्छे से सीटी लगा के, ताकि दाल हमारी गल जाए। कुछ दाल गलने में ज़्यादा टाइम लेती हैं, कुछ कम टाइम लेती हैं, तो वो ऐसे हिसाब से तुम्हारी मम्मी देख लेती हैं।
उसके बाद उसका तड़का बनाएँगे दाल का, हींग, जीरा, अदरक, प्याज, लहसुन सब डाल करके टमाटर वमाटर अच्छे से उसका तड़का बनाएँगे और उसमें मसाले डालेंगे, गरम मसाला, धनिया पाउडर वगैरह डाल के उसमें दाल छौंक लेंगे तो आपकी टेस्टी दाल तैयार हो जाएगी। अब नंबर फोर पे है हलवा बनाने के लिए। हलवा बनाने के लिए क्या करते हैं, सूजी लेते हैं, चीनी लेते हैं, घी लेते हैं और ड्राई फ्रूट जो भी डालने हैं वो लेते हैं। पहले सूजी को घी डाल करके अच्छे से भूनते हैं, जब वो ब्राउन कलर की हो जाती है तो उसमें पानी डालते हैं। जैसे हमारी एक पाव सूजी है ढाई सौ ग्राम, तो उसमें आधा किलो करीब, आध डेढ़ किलो करीब, एक किलो करीब पानी डलेगा, एक किलो करीब पानी डलेगा। पानी डाल के उसमें, मैं तो अंदाजे से ही बनाती हूँ बच्चों, मुझे ज़्यादा वो नहीं पता, तो उसको फिर चीनी डालेंगे उसमें और उसको चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे। जब वो ड्राई हो जाएगा तो हमारा हलवा तैयार हो जाएगा और उसमें फिर ड्राई फ्रूट डाल के उसे सजा लेंगे। इसके बाद लस्सी बनाने के लिए बच्चों, लस्सी मीठी भी बनती है और नमकीन भी, तो आप टेस्ट के अनुसार बना सकते हैं। लस्सी बनाने के लिए हम दही लेंगे, दही को मिक्सी में डाल के या हाथ से चलाने वाली मथाने से भी मथ सकते हैं। अच्छी मथ कर उसको बिल्कुल एक सार कर लेंगे। उसके बाद उसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक की, नमकीन पीनी है तो नमक मिला लीजिए और मीठी पीनी है तो आप उसमें थोड़ी चीनी या बूरा डाल सकते हैं। तो इस तरह ये चीज़ें बन जाती हैं बच्चों। इसको मैंने होमवर्क लिखा है, पढ़ो, समझो और याद करो। इसको कहीं बच्चों आपको लिखना नहीं है क्योंकि बुक में इतनी सारी चीज़ें नहीं लिख पाओगे आप कॉपी में, तो इसको लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, आप सिर्फ समझ लीजिए। ये समझने के लिए तो इसमें बुक से भी ये स्क्रीन रिकॉर्डर देख के आपको समझ, सुन के समझ आ जाएगा। तो बच्चों बस इसको पढ़ना है और समझना है। थैंक यू बच्चों, ओके।